Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ chicken tandoori की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये सबको पसंद है। chicken की हर रेसिपी आप लोग ट्राई किए होंगे। एक बार chicken tandoori की ये वाली रेसिपी आप ट्राई करके देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसके लिए मैंने ना ही oven का यूज किया हुआ है, ना ही कुछ अदर। तो आप इसको ट्राई करने से पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक ज़रूर कर दीजिए। इस इस तरह से chicken tandoori आप लोग शायद कभी नहीं बनाए होंगे। ये बहुत ही कम समय में बन के रेडी हो जाता है और घर पे ही आप इसको बना सकते हो। अभी होटल जाने की भी आपको ज़रूरत नहीं है। और टेस्ट में बताऊँ तो एकदम मार्केट जैसा टेस्ट रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने chicken को धो के साइड में रख दिया हुआ था और अभी मैरिनेशन के लिए मसाला का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसमें मैंने एक cup दही लिया हुआ है, वो भी रूम टेम्परेचर में और थिक वाला दही। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। विस्क करने के बाद क्रीमी टेक्सचर जब तक आएगा तब तक हम इसको विस्क करना है। अभी यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ginger+garlic और ऑनियन पेस्ट दो चम्मच, दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ है। आप प्याज को स्किप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे अदरक लहसुन के पेस्ट ऐड करने के बाद मिक्स करने के बाद अभी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ red food food colour one four teaspoon, yellow food colour pinch of. Then मैंने यहाँ पे ऐड कर रही हूँ red chilli powder one teaspoon, तो हल्दी पाउडर वन TSP, धनिया पाउडर एक वन TSP और नमक मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऐड करा हुआ है, क्योंकि तंदूरी मसाले में ऑलरेडी नमक रहता है, इसलिए मैंने एक चम्मच ऐड करा हुआ है। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। Then मैंने यहाँ पे tandoori masala ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच। तो अभी हम इसको मिक्स करेंगे। chicken tandoori में अगर tandoori masala आप कम कर दोगे तो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आता है। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी जब तक ये सारे मसाला अच्छे से दही के साथ मिक्स ना हो जाए। और ध्यान रखिएगा, जब भी आप दही का इस्तेमाल करेंगे ये रूम टेम्परेचर में होना चाहिए, कभी भी फ्रिज में निकाल के ठंडा वाला दही यूज मत करिएगा। अभी इसमें मैं ऐड कर रही हूँ kasuri methi और kasuri methi ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर रही हूँ। kasuri methi से फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आता है और खाते टाइम उसका एक अलग ही फ्लेवर आता है। अभी मेरा सारा इंग्रेडिएंट जो है मिक्स हो गया है। Then मैंने यहाँ पे लिया हुआ है mustard oil one third cup और अभी मैं इसको गर्म करूँगी जब तक ये एकदम हाई से गर्म ना हो जाए। Then मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ है लेमन जूस, वह मैंने वन TSP ऐड करा हुआ है और इसको अच्छे से मिक्स करा हुआ है। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो या फिर स्किप कर सकते हो। और अभी देख सकते हैं तेल जो है कितना गर्म है, तो इसको बहुत ही केयरफुली ऐड करना रहता है। और Mustard oil मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ और इसको हम इसलिए गर्म किए हैं ताकि इसका जो फ्लेवर है एकदम स्मोकी फ्लेवर आएगा, जैसे मार्केट जैसा। तो इसको ऐड करने के बाद पाँच मिनट और कवर करके रख देंगे और उसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है अंदर ही रह जाए। स्मोकी फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है tandoori chicken के लिए।
और इसका हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी। बहुत ही अच्छे से मिक्स करना रहता है, इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। और गरम तेल जब भी ऐड करेंगे आप ध्यान रखिएगा आपके बाउल में ना पड़े, नहीं तो कांच का बाउल है, अगर इतना ज़्यादा गरम तेल पड़ेगा तो वो, वो टूट जाएगा। अभी यहाँ पे मैंने सारे chicken जो है ऐड करा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने chicken को कट करा था ताकि मसाला जो है अंदर तक चला जाए। मैरिनेशन के टाइम में अगर chicken को हम कट नहीं करते तो मसाला अंदर तक नहीं जाता है और इतना अच्छा फ्लेवर और इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा जब भी आप chicken tandoori बनाएं या फिर कोई भी ऐसा मैरिनेशन करके बनाएं तो chicken में कट मार्क देना ज़रूरी है। अभी मैंने अंदर तक अच्छे अच्छे से मिक्स करके सारे मसाला जो है रख दिया है और अच्छे से मैरिनेशन करके इसको ढक के फ्रिज में चार से पाँच घंटा आप रख सकते हो। वैसे आप इंस्टेंट भी बना सकते हो। तो मैंने इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। अभी मैंने एक पैन लिया हुआ है और इसमें ऐड कर रही हूँ butter. तो butter से फ्लेवर जो है दोगुना हो जाता है, तो butter को स्किप मत करिएगा। अगर आपको मार्केट जैसा tandoori chicken चाहिए तो आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अभी फ्लेम हाई था। Then butter add करने के बाद जब butter गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को आपको मीडियम फ्लेम में कर देना है और सारे chicken को आपको ऐसे ऐड कर देना है पैन में। और तुरंत ही आपको बिना बिल्कुल भी फ्लिप नहीं करना है, क्योंकि अगर हम सडनली फ्लिप कर देते हैं ना तो मसाला भी chicken से निकल जाता है और मसाला का जो फ्लेवर है वो इतना अच्छे से नहीं आता है। Chicken जो है सारे मसाला कढ़ाई में ही लग जाता है, इसलिए हम इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे लो टू मीडियम हीट पे। और अभी पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज भी हो गया है और हल्का कुक भी हो गया है, क्योंकि इसको ढक के हम कुक नहीं कर सकते हैं। अगर ढक के कुक करेंगे तो पानी निकलना स्टार्ट होता है और इससे फ्लेवर एकदम बिगड़ जाता है। तो इसको लो टू मीडियम हीट पे बस नॉर्मल में ही कुक करना रहता है। अभी मैं इसको फ्लिप करने के बाद कवर कर रही हूँ और अभी पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छे से तंदूरी बन के रेडी हो गया है, एकदम कुक भी हो गया है। अगर पहले से आप ढक देते तो इतना अच्छा नहीं होता है, इसलिए आप पंद्रह मिनट के बाद इसको ढकिए जब पूरा ड्राई हो जाएगा। Then मैंने यहाँ पे एक ग्रिल लिया हुआ है। ये जो है हम लोग बैंगन और टमाटो जो सेकते हैं ना, चोखा बनाते हैं, वो वाला था। तो इसमें मैंने थोड़ा सा butter ऐड करा हुआ है और गैस का फ्लेम जो है मैंने एकदम लो हीट पे रखा हुआ है। Then यहाँ पे सारे जो हम तंदूरी है उसमें ऐड कर लेंगे और इसको, इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा butter ग्रीस करूँगी, बस थोड़ा थोड़ा ग्रीस करेंगे। Then इसको कवर कर देंगे और आप ये देख सकते हैं इससे जो ये जो butter ऐड करने के बाद ये जो धुआँ निकलता है, ये वहाँ से इतना अच्छा फ्लेवर आता है, मैं आपको नहीं बता सकती। जब आप इसको घर में ट्राई करेंगे तब भी मैं आपको बता पाऊँगी कि कितना अच्छा लगता है। आप मेरे बात पे यकीन करेंगे तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। आगे मैं आपको दूसरी तरह शेयर करूँगी, मतलब ये तो आप पैन में किए हैं तो वीडियो को कंटिन्यू करते जाइए। मैं आगे आपको शेयर करने वाली हूँ कि कैसा मैंने सेकेंड वे में भी बनाया हुआ है।
अगर आप ये जो ग्रिल वाला स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कोयला है तो आप एक कटोरी में कोयला कोयला को रख के उसके ऊपर butter दे के मतलब गरम करके कोयले को उसके ऊपर butter दे के आप पैन में रख के भी स्मोकी फ्लेवर को दे सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना जूसी बन के रेडी हो गया है, बिल्कुल ड्राई भी नहीं है और यकीन मानिए मार्केट से कोई कम ही टेस्ट नहीं था, बहुत ही ज़्यादा यमी था। तो इसमें अभी मैं दूसरे वे में आपको बता रही हूँ, उसी सेम जो ग्रिल था मेरे पास, वो ग्रिल में तो ये बन में मैंने ऐड करा हुआ है थोड़ा सा butter और जो मैरिनेशन वाला chicken था उसको मैंने अच्छे से इसके ऊपर रख दिया हुआ है, क्योंकि butter नहीं ऐड नहीं करेंगे ना तो सारे chicken जो है लग जाएगा उसके अंदर, उस तार में लग जाएगा ना तो टेस्ट बिगड़ जाएगा और जल जाएगा। अभी इसको हम कुक करेंगे एकदम लो हीट पे पंद्रह बीस मिनट के लिए। तो अभी पंद्रह मिनट के बाद ये थोड़ा सा नीचे से कुक हो गया था, तो अभी मैं आप देख सकते हैं उसका कलर भी चेंज हो गया है और इसको मैं फ्लिप कर रही हूँ। हाथ में बिल्कुल मत करिएगा क्योंकि मेरा आदत है इसलिए मैंने कर रही हूँ। और फ्लिप करने के बाद ट्वेंटी मिनट हम छोड़ देंगे और अभी आप देखिए इसका दूसरे साइड भी कुक हो गया है और ये इसका टेक्सचर भी आप देख सकते हैं, ये कुक भी हो गया है, मतलब अच्छे से पक भी गया है। अभी इसको हम सर्व करेंगे। तो अगर तंदूरी खाने के लिए मन होता है ना तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए और मुझे बताइएगा कि कैसा लग रहा है। यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, मैं आपको नहीं बता सकती। और स्मेल की बात करूँ तो मैं आपको नहीं बता पाऊँगी फ़ोन पे या फिर वीडियो के दौरान। आप इसको घर में ट्राई करिए, फिर मुझे बताइएगा कि ये इजी है और ये एक्चुअल में टेस्टी है या नहीं है। लेकिन गारंटी के साथ बताऊँगी, आप इसको एक बार ट्राई करेंगे ना तो आपको बार बार ट्राई करने के लिए मन होगा। हाँ, गैस थोड़ा सा आपका कंज्यूम नहीं हो पाएगा, बट येस इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा है, मार्केट से भी अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा जूसी भी है, एकदम ड्राई नहीं है। आप इसको अच्छे से बना के ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसा है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।